हेलो दोस्तों आज हम बात करेंगे कलर्स टीवी के पॉपिलर शो दुर्गा और चारू के लेटेस ट्रैक में आप सभी को क्या कुछ देखने को मिलेगा यहाँ पर फाइनली चारू और दुर्गा एक दूसरे से मिल चुके हैं और एक दूसरे के अच्छे दोस्त भी हो चुके हैं और यहाँ पर चारू दुर्गा की ताकत बनने की कोशिश कर रही है क्योंकि दुर्गा हमेशा से ही बहुत डरी हुई और सहमे हुई होती है जिसके बार अभी भी दुर्गा का वही हाल है और इसी के चलते चारू से घर तक पहुच गई है दुर्गा को सभालने के लिए और यहां पर दुर्गा बताती है कि मैंने इसी राक्षस को देखा था जो किताब मैंने पढ़ी थी इस किताब से ये राक्षस बाहर निकल चुका था और इस बात पर चारु यकीन नहीं करती और चारु कहती है कि हाँ ये डरावना तो बहुत ज़ादा लग रहा है लेकिन ये किताब से बाहर कैसे निकल सकता है लेकिन दुर्गा अपनी बातों को समझा लेती है चारू को और चारू यहाँ पर दुर्गा को हिम्मत देती है और कहती है कि तुम्हें डरना नहीं है तुम्हें सहना नहीं है तुम्हें अपनी बातों को हमेशा बोलना है और जितना डरोगी दुनिया तुम्हें उतना ही डर जिसके बाद दुर्गा समझ जाती है और यहाँ पर यह दोनों बहने मिलकर बाहर खेलने चले जाते हैं जिसके बाद बड़ी मा की नजर पढ़ जाती है चारू के उपर और जैसे ही वो चारू को देखती है उन्हें बौन्दिता की छलग दिखाई देती है और वो बौन्दि में बताएं और साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले